जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में पहला टेस्ट मुकाबला खेला गया तो उस दौरान एक ऐसा तगड़ा ड्रामा मैदान पर देखने के लिए मिला जिसे देखने के बाद हर कोई हैरान रह गया। तो ऐसे में दोस्तों बताएँगे आपको पूरी ये डिटेल जानकारी, तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा इसके बारे में जानने के लिए अंत तक। तो वहीं दोस्तों, यहाँ पर हम आपको cricket जगत से जुड़ी जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में भी बताएंगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी, AjinkyaRahane की वजह से आउट हुए Virat Kohli. तो AjinkyaRahane ने कुछ इस तरह से मांगी माफी कि जीत लिया लाखों करोड़ों देशवासियों का दिल। तो दोस्तों इस बड़ी खबर के बारे में भी पूरी जानकारी आपको बताएंगे। और वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि आठ साल बाद एडिलेड के cricket ग्राउंड पर Virat Kohli ने रचा ये बड़ा इतिहास, किया सचिन धोनी सभी को पीछे। तो दोस्तों इस बड़ी खबर के बारे में भी बताएंगे। तो आप सभी इन तीनों ही खबरों को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों अगर आप भी भारतीय टीम के खिलाड़ियों को दुनिया के सबसे बेहतरीन खिलाड़ी मानते हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और अगर आप भी हमारे चैनल RS news पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों की Test series के पहले मैच के पहले दिन भारत ने छह विकेट गंवाकर 233 रन बनाए, जहां पर भारत की शुरुआत कुछ ज्यादा खास नहीं रही। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम ने आज पहले टेस्ट मुकाबले में खराब शुरुआत की, जहां पर Virat Kohli के आने के बाद ही भारतीय टीम की स्थिति में काफी ज्यादा परिवर्तन देखने के लिए मिला। वहीं हम आपको बताएं कि आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पहला टेस्ट मुकाबला खेला गया उसमें पृथ्वी शॉ ने एक बार फिर से अपनी भारतीय टीम की तरफ से खेलने की मुसीबतें बढ़ा दी हैं। जी हां दोस्तों, पृथ्वी शॉ आज मात्र दो गेंदों का सामना करते से ही मिचेल स्टार्क की गेंद पर आउट हो गए। तो वहीं फिर आज मयंक अग्रवाल ने भी मात्र सत्रह रन की ही पारी खेली और दो चौके इस दौरान लगाए। और वहीं दोस्तों चेतेश्वर पुजारा और Virat Kohli ने कहीं ना कहीं हद तक पारी को तो संभाला, लेकिन चेतेश्वर पुजारा 160 गेंदों का सामना करते हुए तिरालीस रन बनाकर आउट हुए और अपनी इस पारी में उन्होंने मात्र दो चौके ही लगाए थे। तो वहीं Virat Kohli ने आज शानदार पारी खेली, उन्होंने 180 गेंदों का सामना करते हुए चौहत्तर रन बनाए और अपनी इस पारी में उन्होंने आठ चौके भी लगाए। हालांकि दोस्तों अभी पहले दिन का खेल खत्म होने तक रिद्धिमान साहा और रविंद्रचंद्रन अश्विन मैदान पर टिके हुए हैं और ऐसी उम्मीद है कि कल के मुकाबले में ये दोनों ही बल्लेबाज ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे। लेकिन दोस्तों मैच के दौरान कुछ ऐसा भी नजारा हम सभी को देखने के लिए मिला जहां पर तिरालीसवां ओवर करवा रहे थे मिचेल स्टार्क और मिचेल स्टार्क ने एक ऐसी गेंद फेंकी जो कि सीधा जाकर Virat Kohli के अंगूठे में लग गई। जी हां दोस्तों, मिचेल स्टार्क ने ये गेंद काफी ज्यादा गुस्से में फेंकी थी क्योंकि Virat Kohli काफी देर से मैदान पर टिके हुए थे और आउट होने का नाम नहीं ले रहे थे। इसके चलते आज ऑस्ट्रेलियाई टीम के गेंदबाजों का गुस्सा मैदान पर साफ साफ तौर पर देखने के लिए मिला। तो वहीं जब गेंद जाकर सीधा Virat Kohli के दाहिने हाथ के अंगूठे में लगी तो Virat Kohli ने तुरंत अपना दस्ताना निकाला और उसके बाद उन्होंने पाया कि उनके अंगूठे में से खून निकल रहा है। तो तभी उन्होंने फिजियो की तरफ इशारा किया और फिजियो ने आकर उनकी चोट को सही कर दिया। लेकिन दोस्तों जब मिचेल स्टार्क की गेंद जाकर सीधा अंगूठे में लगी थी तो मिचेल स्टार्क के ऊपर Virat Kohli काफी ज्यादा भड़कते हुए नजर आए थे। हालांकि दोस्तों चोट लगने के बावजूद भी Virat Kohli ने आज के इस मुकाबले में शानदार पारी खेली और उन्होंने भारत के लिए महत्वपूर्ण चौहत्तर रन बनाए। लेकिन दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपका क्या कहना है ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के बारे में और Virat Kohli का चोट लगने के बावजूद भी खेलते रहना मैदान पर, उसको आप दस में से कितने अंक देना चाहोगे? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वहीं चलिए अब आगे बढ़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है, आठ साल बाद एडिलेड में रन आउट हुए Virat Kohli तो तोड़ दिया ये बड़ा रिकॉर्ड। जी हाँ दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में पहला डे नाइट टेस्ट मुकाबला एडिलेड के ओवल मैदान में शुरू हो चुका है और ऐसे में भारतीय टीम ने पहले दिन टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए छह विकेट के नुकसान पर दो सौ तैंतीस रन बना लिया और भारतीय टीम के लिए पहले दिन सबसे अधिक रन टीम के कप्तान Virat Kohli ने बनाए, जहां पर Virat Kohli जब एडिलेड के मैदान में खेलते हैं तो उनके बल्ले से रन जरूर निकलते हैं और Virat Kohli ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौहत्तर रनों की पारी खेली और इस दौरान Virat Kohli ने एक बड़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया। जी हाँ दोस्तों, Kohli एडिलेड ओवल में किसी अन्य मैदान की तुलना में सबसे ज्यादा अधिक टेस्ट रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। जी हाँ दोस्तों, Virat Kohli ने यहाँ पर पाँच सौ पाँच रन बनाया और दूसरे नंबर पर अरुण जेटली स्टेडियम का नाम आता है, जहां पर उन्होंने चार सौ सड़सठ रन बनाए हैं। तो वहीं एडिलेड ओवल में भारतीय द्वारा सबसे ज्यादा अधिक रन की पारी Virat Kohli ने अब खेली, उन्होंने पाँच सौ पाँच रन इस दौरान बनाए हैं और वहीं दूसरे नंबर पर राहुल द्रविड़ का नाम आता है। तो ऐसे में दोस्तों Virat Kohli के ये रिकॉर्ड जानने के बाद आपकी क्या राय है Virat Kohli के बारे में, आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में आज Test series के पहले मुकाबले का पहला दिन खेला गया, जहां पर भारतीय टीम के कप्तान Virat Kohli ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिन रात के पहले cricket टेस्ट में गुरुवार को टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया और ऐसे में भारत की शुरुआत इस मुकाबले में काफी ज्यादा खराब रही, जहां पर पृथ्वी शॉ एक बार फिर से खराब फॉर्म में दिखे और मिचेल स्टार्क द्वारा डाली गई गेंद पर पहले ही ओवर की दूसरी गेंद पर वो बिना खाता खोले ही अपना विकेट गंवा बैठे और वहीं ओपनर मयंक अग्रवाल भी उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए और मात्र सत्रह रन ही बना पाए। तो वहीं Kohli के आने के बाद भारतीय टीम की पारी संभलती हुई नजर आई, लेकिन उनके रनआउट होने के बाद भारतीय टीम फिर से काफी ज्यादा मुश्किलों में नजर आई। जी हां, हम आपको बताएं कि आज जब Virat Kohli बल्लेबाजी कर रहे थे तो उस दौरान AjinkyaRahane की गलत कॉल की वजह से Virat Kohli AjinkyaRahane ने आज बयालीस रन की पारी खेली और अपनी इस पारी के दौरान उन्होंने तीन चौके और एक छक्का लगाया होता है। हालांकि दोस्तों जैसे ही Virat Kohli और AjinkyaRahane दोनों ही आउट होते हैं तो उसके बाद मैदान पर एक एक करके भारतीय टीम के बल्लेबाजों के विकेट गिरते चले जाते हैं, जहां पर ऑस्ट्रेलियाई टीम के गेंदबाज और भी ज्यादा हावी होते चले जाते हैं भारतीय टीम के ऊपर। लेकिन हनुमा विहारी के आउट होने के बाद जब मैदान पर उतरे रिद्धिमान साहा और रविंद्रचंद्रन अश्विन, तो दोनों ने ही मिलकर भारतीय टीम की बल्लेबाजी को संभाला। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं कि रिद्धिमान साहा जो कि सूझबूझ भरी पारी खेल रहे थे, उन्होंने पच्चीस गेंदों में नौ रन आज के इस मुकाबले में बनाए और रविंद्रचंद्रन अश्विन ने आते से ही पहली गेंद खेलते हुए चौका जड़ दिया, जिसको देखकर उनके पूरे इरादे साफ लग रहे थे कि पहले मुकाबले के दूसरे दिन ये क्या ही तो अपनी घातक बल्लेबाजी आज दिखाते, उससे पहले ही आज के दिन का मुकाबला खत्म हो गया, जिसके चलते कल के दिन ये दोनों ही बल्लेबाज तूफानी अंदाज में नजर आने वाले। लेकिन दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लगता है, क्या रिद्धिमान साहा और रविंद्र चंद्रन अश्विन कल भारतीय टीम को एक मजबूत स्थिति में पहुंचा पाएंगे या फिर नहीं। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इन दोस्तों भारतीय टीम ने पहले टेस्ट मुकाबले के पहले दिन खत्म होने तक नवासी ओवर में छह विकेट खोकर दो सौ तैंतीस रन बनाए।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है,
इस टी ट्वेंटी टूर्नामेंट से cricket के मैदान पर वापसी कर सकते हैं युवराज सिंह, धोनी और श्रीसंत। जहां दोस्तों टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह और बाकी सभी वो खिलाड़ी जिन्होंने अपने इंटरनेशनल cricket से संन्यास ले लिया है, वो एक बार फिर से प्रतिस्पर्धी cricket में खेलते हुए नजर आ सकते हैं। दरअसल हम आपको बताएं कि इस महामारी के चलते cricket पर लगे बैन के बाद होने वाली है और इस टूर्नामेंट के लिए पंजाब ने तीस सदस्यीय संभावित खिलाड़ियों की लिस्ट जारी की है और इस लिस्ट में युवराज सिंह का नाम भी शामिल है। और पिछले साल ही युवराज सिंह ने cricket के सभी फॉर्मेटों से संन्यास की घोषणा कर दी थी और इसके बाद पंजाब cricket एसोसिएशन ने युवी से गुजारिश की थी कि वह पंजाब के लिए खेलें और युवी ने हाँ भी कह दिया था। तो ऐसे में युवराज सिंह ने तो हामी भर लिया है और बाकी अभी बाकी खिलाड़ियों से भी बात की जा रही है, जिसके चलते हो सकता है कि आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है कि सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में आप किन खिलाड़ियों को खेलते हुए देखना चाहते हो। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।